आप सब लोग खेरियत रहूंगी अच्छ हम आज जो है बेसिकल जो हमने एक लेक्चे सीरी स्टार्ट की हुई है फिजिक्स नाइन टेंथ के पास्ट पेपर सोल करने की उसी कोई कर रहे हैं पहले तीन वीडियो में अप्लोड कर चुक हूं वह बेसिकली मैंने नाइफ क्लास की फिजिक्स के पास पेपर सोल करने से स्टार्ट लिये और मैं नाइन्थ क्लास पैडल बोर्ड के जो टेटेस पेपर था टूट होजर नाइनटीन का जो के फैटल बोर्ड की एप एससी की वेबसाइट पे अवेलिबल था उसको मैंने सोल करके आपके साथ शेयर किया है उ और आज जो है हम 2018 का जो नाइथ क्लास पैटल बोर्ड का फिजिक्स पेपर है वो स्टार्ट करने लगें यह वीडियो बेसिकरी इसमें हम सबस्क्राइब करेंगे इस पेपर के तो स्टार्ट करते हैं सबस्क्राइब तो यह है कि मैं आपके साथ जो है वो यह फैटल बोर्ड की वेबसाइट पर आगे हो ठीक है यहां से फिजिक्स पी चले जाते हैं तो एक मिनिट ठीक है यह बेसिकली 2019 की पेपर ओपन हूंगे जैने तो हम कर चुके हैं यहां पर आप चले जाए 2018 में एशनी 1 ऐनुवर 2018 हैन से अब आफ को देखें कि फिजिक्स कहां पे है तो यह पेजिक्स इसकश पीपर जो है आपने क्या करने नहुंड कर दो ठीक है तो आपको पास यह आपको पीपर नजर आ रहा होगा ठीक है तो यह मैंने पेपर जो है आपके सहा हमने खोल लिये हैं तो आप क्या कर लेते हैं चले इस पेपर को आप स्टार्ट करना करते हैं स्वाल करना देख आप देख रहे होंगे कि आपको अधनल पर युहां पर यहां पर सेम इंटरफेस अपने सिक्षेन होते हैं मिलती है। जो आपके निग्रादी का रहे होते हैं तो यह बिसक्राइट नाइंट क्लास का फिजिक्स का पेपर है इसका सेक्षिन एजुए हम सोल करने लगें बारह मार्स हैं बारह जो हैं वह बिसक्राइट ही है उर इंस्टरक्शन सेम में 20 मिनिट आपके लिए टाइम हैं विदिं 20 मिनिट आपनी यह पार्ट्छिक्स और अपने जो इन्वेजि लेटर हैं पर समिट करा ना उते हैं उसके आपको section B और section C जो एक ही page के उपर पर होत है वो आपको मिलते हैं तो instruction जो है और मैं लास्स टाइम या वो का था फिर repeat कर देता हूं कि आपने कोशिश करनी होती है कि आप मैक्सिमुम से मैक्सिमुम विज्टिन एप सब्सक्राइब कोई नेक्टिब मार्किंग नहीं होती और कोई भी क्वेश्टिन छोड़े ना चाहे वह आपको आता है या या नहीं आता और इसके लावा सेक्शन ए जो है यह कंपलसरी होते हैं और पहले बीश मिनिट में यह आपने कंप्लीट करना होते हैं और अगर आप कोई ऑप्शन कार्ट के दुबारे किसी और को टिक करेंगे तो इसको कुछ वाइद नहीं होगा क्योंकि वो रांग ही कंसिकर की जाएगे जो आपس द्गाएं टिक करना हुथा है आपने यह बारे करी हैं तो चले अब भाव अब इसमें दो कर्णा श्रूव उसे आपने सर्कल करना होते हैं थो तो हम चाप्रत प्रतिंग हैं कि आपने इस तरह सरक्ल का नोते हैं मतलब जो भी राइट अंसर हो जरूरी नहीं कि यह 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 तो मैं वैसे आपको बता रहा हूं बताने के लिए था ठीक है तो चलें एक क्वेस्टन नमबर वन कि स्टार्ट करते हैं लिस्ट कॉंट आफ मेरिंग स्लेंडर एज एक मेरिंग कि स्लेंडर जो होता है उसका लीस्ट कांट क्या ऑता है यह आप से पूछागा इस जो मैं देखली कि लिटर्स में और यहां get सब्सक्राट करेंग की यह मेरिंग से छीक्रट बार करकेंगों ऑपकर इक लाइंग लिटर्स मीं innovate किया है एंस कπό पता होए जी और वह भी आप से पूछे जा सकते हैं एकजाम मेnh एक्जाम में यही होता है इस पेपर में जिस तरह मेरिंग सिलेंटर का लिस्ट कूछ लेंगे तो यह बहुत इंपॉर्टन प्वेस्टन है तो लिस्ट कॉँंट मैंने आपको बता दिया मेरें इस प्वेस्टन का जो राइट अंसर है वह बेसिकली अदेख लें क्या होना चाही है है तो वो बैस्किकली ऑप्शन है के नंबर में जो सिगनिफिकर्ट होते है वो तमाम जो हमें नौ डिजिट्स होते हैं एक रिली वह जो पहला डौटफॉल चक वाला जो डिजिट होते है वह उता है यह देखेंज भी बड़ी इंपॉर्टेंट है तो option A जो है वो correct है के numbers में significant figures जो होते हैं वो accurately non-digit और पास doubtful digit होते हैं हमारे पास question number three है when an object is moving with uniformly changing speed then the slope of the speed time graph determines the magnitude of जब एक object जो है वो uniform changing speed के साथ move कर रहा है तब uniform speed time graph की जो सलोप है वो हमें किस चीज़ की magnitude देती है तो यह आपने जो है याद रखना है कि अगर distance time graph हो तो वो आपको जो है magnitude देगी velocity की क्योंकि speed time graph है लहाज़ वो आपको magnitude देगी किस चीज़ की acceleration की तो यह आपने याद रखने है तो यह हमने question number three जो है वो attempt का लिए है question number four है जी a string is stretched by two equal and opposite forces f newton each एक रसी है उसे हम क्या करते है stretch का रहे हैं तो दो forces मतलब equal forces हैं opposite direction में दोनों की magnitude f है तो string में जो tension है रसी में जो tension है tension भी एक force होते हैं वो कितनी होगी तो वो basically दोनों forces का sum होगी ठीक है क्योंकि एक f है दूसरी minus f है तो net f minus bracket में माइनस f to minus minus plus f plus f to two f newton जो है वो हमारे पास जो है वो रसी में जो है वो string रसी में जो है वो tension होगी question नमर फाइव पार अबाड़ी से to be in equilibrium if एक जिसम जो है वो हम कहेंगे equilibrium में है कब चार ओप्शन भी हमारे option a its velocity is not changing option b its acceleration is uniform option c its velocity is changing option b its acceleration is not uniform तो यह basically what is equilibrium यह वोई इसने definition ही पूछी है आप से indirect तो इसका जो राइट अंसर है वो है basically option a its velocity is not changing तो question number five था अब बाड़ी से to be in equilibrium एक बाड़ी जो है equilibrium में कब होगा तो इसका राइट अंसर है option a एक बाड़ी जो है equilibrium में तब होगा जब इसकी विलास्ती जो है वो change ना हो रही हो ठीक है तो यह बहुत important statement है आपने याद रखना है question number six की बाड़ कर लेते हैं moon completes its one revolution around the earth in moon जो है वो चांड जो है जमीन की अपना एक चक्कर जो है कब complete करते है डेज में और में यह वीक्स में यह उप्शन गिवन है तो यह आपने जो है वो बताने है तो यह मैं आपको बता देता हूं एक मेंट इसे मैं चेक कर लेते हैं मैं आपको बताता हूं यह मून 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 को बीज इस वाप एक जो हैं तो यह इसका राइट अंसर है व्योंटी सेमन प्यूंट यह विट्टी सेमन प्यूंट्ट्ट् 3 okay where is question basically 27.4 27.4 let me confirm just a minute so so basically 27 days you have one day 27 days you have this right answer what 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 moon complete of the earth what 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 का मैस को क्या करने है हम एंबाइटू कर दें और साथ क्या करें हम विलास्टि को डबल कर दें मतलब व को हम कर दें और इसका यह स्केर है यह चीज है यह स्केर है ठीक है तो ठीक है वो कह रहा है कि फिर कानेटिक एनरजी के उपर क्या असर होगा तो देखें हाफ यह यहां से आ रही है आफ एम बाइटू टूवी का स्केर तो पहली बात हो यह है कि जब यह स्केर होगा तो यह हाफ एम बाइटू यह फोर वी स्केर बन जाएगा अब देखें नीचे यह फौर है उपर फौर फौर से कट जाएगा पीछी क्या बच जाएगा एम वी स्केर तो इसका मतलब यह क्यों कानेटिक एनरजी जो होती है मारे पास हाफ एम वी स्केर है और यहां पर जब मैस को आदा कर कर दिया विलास्टिर को डॉबल कर दिया फिर का इंडिक यह क्या और यह यह तो यह राइटव procedure फिर आ裡 कि आनेटिक अनजी हमरे पास जो है वह सिंपल हाफ एंडिक होती है आफ एम की जगह आप एम वी करो विलासिटी डबल करनी है विलासिटी कर जाएगा तो भी करो उसका स्केर होगा तो फोर भी स्केर बन जाएगा फोर यह नीचे हाफ और एम बैटू है जे फोर इससे कड़ स्केर बच जाएगा आपके पास यह पास राइट अंसर आ जाएंगा तो क्वेस्टन नम्र सेवन है ऐसा यूनिट पार थर्मल कंडेक्टिविटी आफ इस को हमने लास्ट पेपर में भी सोल किये अटेम्ट किया है तो यह देखें बहुत इंपॉर्टन क्वेस्टन है तो जो अंसर था वो ऑप्शन डी थी वाट पर मीटर पर केल्विन तो यह थर्मल कंडेक्टिविटी की जो है राइट यूनिट होती है क्वेस्टन नमर नाई ने हो मच हीट एनजी इस रिकॉरर टू फिफटी ग्राम ऑफ आइस और जो आइस की लेटेंट हीट अफ यूजन है वो उसने बता दिये कि वो तेंटीस छेजार जोल पर पेजिए हैं तो कितनी हीट चाहिए हमें तू फिफटी ग्राम ऑफ आइस को मिल्ट करने के लिए यह पूछ तो इसके लिए आपने क्या करना है खबने एम सी डेल्टा टी कवाल फर्मूलीर यूज़ करने की आपके पास यह होगी ऐम यह ऋगा डेल्टा टी वो जितना आपके पास टेंप्रेट्टर में जे चेंज आ रहारा है वो आजाएगा और आपको बता देता हूं वह आपको आजाएगा ओप्शन ए एट फोर ट्रिपल जिरो जोड तो यह इतनी अमूर टाफ हीट आपको चाहिए टू मेल्ट टू फिफ्टी ग्राउंब आइस तो इसका अगर आपको कंप्लीट सुलुशन चाहिए वह बहुँ बता देता हूं जेस्ट एस सेकेंड हो मच इट नट तो बेट तो मेंट फिफ्टी ग्राउंब पाइस फिफिफ्टी ग्राउंब आइस अपके अपके तो यह ज़स्ट तो यह ऐसे हैं इसमें कोई इतना प्राब्लम नहीं है जिसमेर मैंने आपको बता दिया क्यों सी डेल्टा टी आप निकार लेना है जो है वो टम्रेचर के डिफरेंस आप लेके बड़ी असानी से पाइन कर सकते हैं तो आपको जवाब जो है यह ऑप्शन आजएगा प्रेशर आप लिकुट डिपेंड जॉन एक लिकुट जो होता है उसको प्रेशर किस चीज़ पर डिपेंड करते हैं चार ऑप्शन गिवन OR check a depth in the liquid option B depth and density of the liquid option C depth and mass of liquid option D density and weight of the liquid तो इस question की जो राइट अंसर है वह option B depth and density of liquid आपने याद रखना है question No.10 का राइट अंसर के a कोई भी लिक्विड हो उसको प्रेशर जो है वो डिपेंड करता है डेप्थ कितनी है और लिक्विड जो है उसकी डेंस्टी जो है वो क्या है अगर एक सो न्यूटन की फोर्स हम लगाते हैं बाडी के उपर जिसका मैस तीन किलोग्राम है और वह उस फोर्स की वज़े से ती मिटर डिस्टेंस कावड करता है तो वर्क ड़न कितना होगा इस प्रॉसेस में वह बताने हैं बहुत सिंपल क्वेस्टन है आपको पता है कि व और देखें यह ना इसमें थोड़ सा कन्फ्यूस करने के लिए मैस का मैस भी दे दिया था बाडी का हलकि इसकी जूरूत नहीं है हम बता है कि वर्क प्रॉड़क्र फोर्स डिस्प्लेश्मेंट होता है वो जैस्ट कन्फ्यूस करने के लिए आपको अप गल्टी करें इस त्री को भी आप मल्टिप्लाइड डिवाइड करें तो सम्ट्रा इंफ्रमेशन भी कुश्टन भी गिवन होती है तो आपने कन्फ् जो है वो वर्क डान होगा अगर हम 100 newton की force जो है 3 kg mass body उपर लगाते हैं और उसके नतीजें में वो 3 meter का distance जो है वो covered करते हैं ओके अब है जी question number 12 question number 12 है the value of the gravitational field strength of the earth at a distance r where r is the radius of the earth from the surface of earth will be क्या कहना चाहरा है जो gravitational field की जो strength होती है जमीन के उसकी distance r की उपर पूछना चाहरा है वो क्या होगी from the surface of earth तो वो बेसिकली आग पास होगी 2.5 newton पर kg ठीक है तो यह आप पास जो है वो इसका जो है right answer आता है 2.5 newton पर kg तो the value of gravitational field strength of earth च्च्च्च्च ड्डेक इस वोड़ चाह्ड और ऑफ रफ वो श्यूता की तो में आग्यूंड रफ और बने धिश्मी व श्यूच्च्च आट रफ तम पर प्रक्रश्च डेंग्य। इसका राइट अंसर मैंने आपको बता दिया कि वो क्या होगा वो बेसिकली 2.5 न्यूटन पर केजी होगा तो बिल्कुल ऐसे ही है यह होगा क्यूंकि ए ओके तो हम कहां थे कि यह ओप्शन सी जो है वह इसका जो है राइट अंसर है क्वेस्ट नमर्ट को कर दो चलें समप कर देता हूं इस पेपर को हमने यह इसमें हमने जो इम्पोर्टन चीज़े देखी है वो मैं आपको नोड़न करा दूँ एक तो यह कि मेरिंग स्लेंडर का लिस्ट पॉंट हमर पास वन एमेल होता है इस तरह आपको स्प्रियू गेज और वेरियर कलिपर की लिस्ट पॉंट भी जबानी जाद होने चाहिए कि इसी भी नमबर की सिग्निक्रिकेंट फिगर्स क्या होते हैं वो सारे और पहला जो डॉटफुल डिजिट होता है वो होते हैं इसके लावा अगर हमने पर स्पीर टाइम ग्राफ हो तो उसकी जो स्लोप हो वो हमें असलरेशन की महिंग चूट बताती है इस तरह अगर डिस्टेंस टाइम ग्राफ हो तो उसकी स्लोप की महिंग चूट हमें विलास्टी बताती है और इसके लावा हमने ये भी देखा कि बाड़ी कोई करने तो हमारे पास हैं मतलब हो जाती है इसी तरह अगर इस को कहा जाए कि क्या फर्क होगा अगर हम आधे की जगह डबल करने को कहा दे और विलासटी को डबल की जगह फो टाइम कहरे तो इस फर्मूले में आपने ये मैस और वैलुव की तो तो चीज़े डाल के आपने सिंपल करके बता देने हैं कि इतनी हो जाइए बहुत इंपोर्टेंट रिपीटिटिड एमसी कुछ फिर अमने पास एक आया कि थर्मल कंडेक्टिविटी की यूनिट के लिए जो थर्मल कंडेक्टिविटी होती है उसकी यूनिट के है हमने लास् सब्सक्राइब करते हैं तो इस तरह यह हमने पेपर वह बड़ अच्छी तरीके से समय लिया तो चलें अगर कोई चीज़ आपको मजीद समय नाई हो किसी चीज़ में तो आपने कोमेंट सेक्शन में लाजमीन बताना है और इसका इस पेपर का सेकेंड पार्ट जो है शार्ड प्वेश्टन जो है वह मैं आपसा नेक्स्ट वीडियो में डिसकस करता हूं तो चैनल को लाइक सब्सक्र काल रखिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अलाँ अफेश्ट क्वेश्ट साटन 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 in is